बीते रोज हुई हल्की बारिश के बाद भी दिल्ली का जो ओवरऑल एक्यूआई है वो बेहद ख़राब स्थिति में बना हुआ है। हालांकि बारिश होने के बाद जो ठंडक का एहसास है वो दिल्ली वासियों को ज़रूर होने लगा है। क्या कुछ तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखाना चाहेंगे। अभी फ़िलहाल हम कर्तव्य पथ पर मौजूद हैं। मेरे ठीक पीछे जो तस्वीर है वो राष्ट्रपति भवन की है, लेकिन राष्ट्रपति भवन की तस्वीर पूरी तरह से धुंधली नज़र आएगी। राष्ट्रपति भवन जो स्मॉग और फॉग की चादर में साफ तौर से लिपटा हुआ नज़र आ रहा है। आ, हमने देखा कि लगातार जो दिल्ली का एक्यूआई है वो बेहद ख़राब स्थिति में दर्ज हो रहा है। आंकड़ा साढ़े तीन सौ के पार भी पहुंच रहा है और दिल्ली की हवा लगातार जहरीली होती जा रही है। हालांकि मौसम विभाग की माने तो जहां बीते रोज़ हल्की बारिश देखने को मिली थी, वहीं इसके चलते जो तापमान है उसमें भी गिरावट देखने को आज मिलेगी और न्यूनतम तापमान दिल्ली के जो मौसम विभाग की ओर से अनुमान लगाया गया है वो 10 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रह सकता है और अधिकतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। इस दौरान जो ठंडक का एहसास है वो भी दिल्ली वासियों को रहेगा और इसके अलावा जो बारिश है उसके अनुमान आज के लिए नहीं लगाए गए हैं। लेकिन लगातार ये देखा जा रहा है कि जो दिल्ली वासी इसी तरह की जो जहरीली हवा है उसमें सांस ले रहे हैं और तमाम सारी जो परेशानियां हैं, समस्याएं हैं, वो उनके लिए साफ तौर से लगातार बढ़ती हुई दिख रही हैं। जहां एक ओर अब बारिश होने के बाद जो ठंडक है वो भी उन्हें परेशान करेगी, वहीं दूसरी ओर लगातार जिस तरह से एक्यूआई का जो आंकड़ा है वो 300 के पार बना हुआ है, जिसके चलते जो वो जो जहरीली हवा में सांस लेने को लगातार दिल्लीवासी मजबूर हो रहे हैं। अगर बात करें आंकड़ों की तो कुल 36 स्टेशन हैं जहां पर जो प्रदूषण का लेवल है वो दिल्ली में आ, मापा जाता है और रिकॉर्ड किया जाता है और इसमें से 20 से ज़्यादा स्टेशनों पर जो एक्यूआई का लेवल है वो 300 के पार है। यानी आप सोच सकते हैं कि, कि किस तरह की तस्वीरें हैं वो साफ तौर से दिल्ली के अलग अलग इलाकों में रिकॉर्ड हो रही हैं और जो एक्यूआई है वो लगातार इस बेहद ख़राब स्थिति में बना हुआ है। तो जहां एक और बारिश होने से ठंडक का एहसास दिल्ली वासियों को हो रहा है, वहीं अब अलग अलग इलाकों में रहने वाले लोग इस बढ़ते हुए प्रदूषण स्तर से एक बार फिर जहरीली हवा में सांस लेने को मजबूर हो रहे हैं। कैमरा पर्सन मनीष खेर के साथ दिव्यांकर।